And welcome to all on my YouTube channel learning with me. So आज की इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे hptet jbt के हिंदी सेक्शन को। इससे पहले मैं साइकोलॉजी सेक्शन की वीडियो दे डाल चुकी हूँ, अगर आप लोगों ने नहीं देखी है तो चैनल पे जाके आप लोग जो है वो साइकोलॉजी सेक्शन की वीडियो देख सकते हैं, ठीक है। इसके साथ ही हो सकता है कि कुछ क्वेश्चन में मैं गलत भी हूँ, तो अगर जिन क्वेश्चन में मैं गलत हूँ आप जो है मुझे करेक्ट कर सकते हैं और जो भी आपका करेक्ट आंसर है वो मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, ठीक है। वीडियो पे अगर आप पहली बार हो, चैनल पे चैनल पहली बार विजिट किया है, वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और इसके साथ ही चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा for your further study. So start करते हैं आज की इस वीडियो को। पहला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा विराम चिन्ह उदाहरण चिन्ह है? तो वो है आपका ऑप्शन सी। वाक्यांश के लिए एक शब्द लिखिए, अमृत के समान वचन, वचनामृत, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लड़कियां शतरंज का खेल देख रही हैं, रेखांकित क्रिया का भेद है, तो वो है आपका सकर्मक क्रिया, ठीक है। काली घटा का घमंड घटा पंक्ति में कौन सा अलंकार है? वो है आपका यमक अलंकार, ठीक है। उपयुक्त पंक्ति में कौन सा छंद प्रयुक्त हुआ है? तो वो है आपकी चौपाई। अरे तुम आ गए वाक्य में कौन सा कारक है? तो वो है आपका संबोधन, हे अरे हो आदि, ठीक है। अंदर छूत नहीं बाहर दूर दूर लोकोक्ति का अर्थ है मन में कुछ और बाहर कुछ, ठीक है। कविता हमारे परिपूर्ण क्षणों की वाणी है, किसका मत अनुसार है? ये आपका सुमित्रा नंदन पंत का, ठीक है। लाख का घर होना मुहावरे का अर्थ है, इस मुहावरे का अर्थ होता है अक्षर में निर्धन होना, तो यह है आपका धनी का निर्धन हो जाना। वह पढ़ता तो पास हो जाता वाक्य में कौन सा काल है? तो इस प्रश्न को लेके मैं थोड़ा सा जो हूँ वो आपके डाउटफुल हूँ, तो प्लीज़ अगर आप लोगों को इस क्वेश्चन का आंसर पता है तो आप कमेंट सेक्शन में क्वेश्चन का आंसर बता सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है, नीलकंठ शब्द में कौन सा समास है? वो है आपका बहुव्रीहि, नीला है कंठ जिसका। तुलसीदास द्वारा रामचरितमानस को किस भाषा में लिखा गया है? वो है आपकी अवधी भाषा में। अगला प्रश्न है, वो कौन सा वाचन है जो गद्य में तो प्रयुक्त होता है परंतु पद्य में नहीं होता? वो है आपका मौन वाचन। किस विधि में पहले उदाहरण और बाद में परिभाषा दी जाती है? वो है आगमन विधि, जिसमें हम लोग सबसे पहले जो है वो आपके एग्जाम्पल देखते हैं, देन उसके बाद हम लोग डेफिनेशन की तरफ चलते हैं, ठीक है। अड़ और अढ़ व्यंजन है तो वो आपके उत्क्षिप्त व्यंजन है, ठीक है। अड़ और अढ़ जो है वो आपके उत्क्षिप्त व्यंजन है। उत्क्षिप्त व्यंजन क्या होते हैं अगर जानना है तो मैंने हिंदी पे वीडियो बनाया है, उसमें मैंने डिटेल से बताया, वहां जाके देख सकते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द आत्मा का पर्यायवाची नहीं है? वो है आपका वैभव, ठीक है। अगला प्रश्न, गुरुजी ने कहा कल छुट्टी रहेगी वाक्य में वाक्य है वो आपका मिश्र वाक्य है, ठीक है। आजकल हरीशचंद्र भला कहाँ मिलेंगे वाक्य में कौन सी संज्ञा है? वो है आपकी जातिवाचक संज्ञा, ठीक है। जिसकी लाठी उसकी भैंस वाक्य में कौन सा सर्वनाम प्रयुक्त हुआ है? वो है आपका संबंधवाचक, ठीक है। अगला प्रश्न है, हिंदी का चिंदी निकालना मुहावरे का अर्थ है बात का बतंगड़ बनाना, ठीक है। हे भगवान रक्षा करो वाक्य में कौन सा कारक प्रयुक्त हुआ? अगेन संबोधन, क्योंकि हे अरे हो आदि जो है वो आपका क्या है? संबोधन।
अगला है आपका शुद्ध वाक्य छांटिए, ठीक है। राम थककर उसके घर सो गया, उसके घर में थककर सो गया राम। और उस अगला है आपका उपरोक्त में से कोई नहीं, तो इसका जो करेक्ट आंसर रहेगा ऑप्शन ए रहेगा, राम थककर सो गया, ठीक है। अगला प्रश्न है आपके यहाँ, आप चाय पियेंगे या कॉफ़ी, कौन सा वाक्य है, ठीक है। आप चाय पियेंगे या कॉफ़ी कौन सा वाक्य है, तो वो है आपका संयुक्त वाक्य, ठीक है। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। पंचक्की में जो है वो आपका कौन सा समास है, ठीक है। पंचक्की में जो है वो आपका समास जो है वो आपका रहेगा तत्पुरुषम समास, ठीक है। नमस्ते शब्द में कौन सी संधि है? नमस्ते शब्द में जो है वो आपके विसर्ग संधि है, ठीक है। सरस पीला घरेलू बीमार मीठा शब्द कौन से विशेषण के अंतर्गत आते हैं, तो वो है आपके गुण वाचक विशेषण, ठीक है। अगला है निज की भावा भाव भाववाचक संज्ञा क्या होगी, तो वो होगी आपकी निजत्व। धीरे धीरे चलो नहीं तो थक जाओगे वाक्य में कौन सा जो है वो अवयव उपयुक्त हुआ है, तो वो आपका रीति वाचक क्रिया विशेषण, ठीक है। आपको लगता है मैं किसी क्वेश्चन में गलत हूँ तो प्लीज़ करेक्शन के लिए कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिएगा करेक्ट आंसर। आज की वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा एंड सब्सक्राइब कीजिएगा मेरे चैनल को। Thank you so much.